ब्रह्म मुहूर्त ध्यान उपरांत सत्संग। आदिगुरु शंकराचार्य जी द्वारा रचित आत्मबोध श्लोक नंबर 25 बड़ा महत्वपूर्ण श्लोक है। आत्मनः सतचित्त अंशः च बुद्धे वृत्ति इति द्वयं संयोजय च अविवेकेन जानामि इति प्रवर्तते। ये एक श्लोक अपने आप में पूरा वांग्मय है, पूरा विस्तार, पर इसे सीमित से शब्दों में लेकर आगे बढ़ना है। आत्मा अजन्मा अविनाशी, ईश्वर का अंश, व्याप्त, ये सब कुछ। फिर मैं विचार करूं मुझे इसका बोध क्यों नहीं हो रहा, मैं क्यों नहीं जान पा रहा, क्या है? ब्रह्मर्षि कहते हैं आत्मा के दो गुण हैं, एक सत और एक चित्त। इसका उल्लेख पूर्व में भी आया। सत माने केवल वही है, बाकी जो कुछ है वो <clears throat> मिथ्या है, रचा हुआ है, आज है कल नहीं है, <clears throat> परिवर्तन के अंतर्गत है, केवल वही सत्य है। दूसरा, वो चैतन्य है, चेतना रूप है, वही है जो गति है, बाकी कुछ नहीं, बाकी सब कुछ उसी से गति प्राप्त करता है। ये उसके दो गुण हैं। और बुद्धि का भी एक गुण है, क्या? वृत्ति, अर्थात तरंगे पैदा करना, लहरें पैदा करना, विचारों की, कल्पनाओं की, कामनाओं के, या बुद्धि को एक प्रकार से पूरे अंतःकरण का एक प्रतीक माना गया। मन, बुद्धि, चित्त सब इसमें आ गया। जो कुछ भी भीतर होता है चित्त मंडल में, जो कुछ भी होता है वो सारा का सारा इस यहां बुद्धि की वृत्ति के रूप में जाना गया। ये दोनों जब मिल जाते हैं तो उस अविवेक का जन्म होता है, अज्ञानता का जन्म होता है।
कौन सी अज्ञानता? जिससे हम अभी वर्तमान में जान रहे हैं, ये मैं हूँ, जानामि, ये मैं हूँ, और ये इसी प्रकार सक्रिय रहता है, चलता रहता है। यही इसका सौंदर्य है। ये इसी प्रकार सक्रिय होकर के चलता है। ये मैं हूँ, ये मैं हूँ, ये कुछ नहीं, केवल और केवल, कहने को कुछ नहीं <laughs> पर जन्मों की यात्रा से ही कुछ नहीं की गुत्थी खुलती है। ये आत्मा के प्रकाश, उसके अस्तित्व और बुद्धि की लहरों का संयोग है। मुझे इसका एक उदाहरण दिखाई देता है। हमारे एक कमरे में सीधा सूर्य नहीं आता। वो सूर्य शाम के समय अस्त होने से लगभग एक घंटा पूर्व हमारे दाईं तरफ के एक मकान जो हमसे आगे की तरफ है, उसकी खिड़की पर सूर्य सीधा पड़ता है। उसकी खिड़की पर सूर्य पड़ने से उसका रिफ्लेक्शन, उसकी छवि वो आकर के हमारे कमरे में आ जाती है और पूरी धूप खिल जाती है कमरे में। ऐसा लगता है जैसे सूर्य प्रचंड रूप से हमारे ही कमरे में है। विचार करें तो वो सूर्य हमारे कमरे में नहीं है। पूरा तेज दिखाई देता है। जहां जहां उस खिड़की का विस्तार आकर के वो एक आभा लाता है, प्रोजेक्शन, रिफ्लेक्शन, उतने क्षेत्र का पूरा कमरा आलोकित हो जाता है। बाकी को भी प्रभाव पड़ता है, पर उतना तो आप धूप सेक लीजिए। और वो आता कहाँ से है? सामने वाले घर के शीशे से। सूर्य कहाँ है? सूर्य किसी और दिशा में है। सूर्य एक दिशा में, शीशा दूसरी दिशा में, हमारा कमरा तीसरी दिशा में, पर सूर्य का प्रकाश आ रहा है। जब कभी भी वो खिड़की खोल लेते हैं, कौन? वो जिनका घर है, जहाँ की खिड़की से रिफ्लेक्शन आता है, तो क्या होता है? हमारे कमरे में शाम के समय प्रकाश उस कमरे में नहीं आता। क्यों? उन्होंने खिड़की खोली और रिफ्लेक्शन बदल गया, नहीं आया, हमारे यहाँ नहीं होता। कुछ इसी प्रकार का अनुभव इस श्लोक के द्वारा भी समझाया गया है।
मूल तो सूर्य है, आत्मा, जिसके दो गुण हैं विदाउट एनी डिस्प्यूट। सत माने वही है और कुछ है ही नहीं, सूर्य ही है और कुछ नहीं है। आत्मा सत, चित्त, सूर्य ही प्रकाश है, वही चेतना है, आत्मा ही चेतना है। बुद्धि रूपी प्रवृत्ति के संयोग से, हमारे सामने वाले घर की खिड़की के संयोग से एक प्रतीति जन्म लेती है हमारे यहाँ। ये धूप सी खिली है हमारे यहाँ, ये प्रकाश आया है हमारे यहाँ। आया कहाँ से, है किसका? संयोग दोनों का हुआ। खिड़की हिल जाए तो भी सूर्य नहीं आएगा, सूर्य आगे पीछे होता है तो भी धूप नहीं आती। तो हम किस पर आश्रित हैं? जिसे हम अपनी धूप मानते हैं, जानामी, जिसे हम अपनी धूप मानते हैं, हमारे कमरे में सूर्य की धूप आई, वो किस पर आधारित है? दो पर, सूर्य पर, उस कमरे की खिड़की पर, सामने वाले घर की खिड़की पर। वो हिल जाती है तो सूर्य नहीं, सूर्य भी पीछे रहता है तो सूर्य हमारे यहाँ नहीं। पर जब आता है तो हम यही जानते हैं हमारे यहाँ की धूप है, हमारे कमरे में सूर्य का प्रकाश है। कुछ ऐसा ही इस ईश्वर द्वारा रची सृष्टि में रचा गया है, जिसे हम अभी वर्तमान में मानते हैं कि ये मैं हूं, कन्हैया लाल, नत्थू लाल, जो भी नाम हमारा, ये मैं हूं, ये मेरा चेहरा है, ये मैं हूं, ये मेरी समझ, ये मेरी मेमोरी, ये मेरे सब कुछ। वो दो का संयोग है, दो का फ्यूजन है, दो के द्वारा मिलकर के रचा गया एक प्रपंच है। हालांकि प्रपंच अलग विषय है, पर मैं केवल उसको प्रयोग कर रहा हूं एक कन्नाइवेंस के लिए, एक षड्यंत्र के लिए, एक मिलजुल करके संभावना कुछ संभावित करने के लिए। आत्मा का सत स्वरूप और चैतन्य स्वरूप, बुद्धि की लहरें, इनका संयोग जब होता है, और बुद्धि भी किस पर आधारित है? कहां से आई बुद्धि? आत्मा से तो आई। अगर वो प्रकाशित नहीं तो आगे कुछ भी नहीं है। और हम आत्म साक्षात्कार की यात्रा में कहां चल पड़े? अब हम सूर्य की तरफ सीधे चल पड़े। जिस कमरे में धूप ना आए और वो सामने वाले घर की खिड़की पर आधारित हो, उसे सीधी धूप लेनी हो तो क्या करेगा? छत पर जाएगा या नीचे जाएगा। कुछ यही हम कर रहे हैं। हम अपने भीतर के सूर्य की ओर लौट रहे हैं, क्योंकि बीच में हमने देखा है कुछ डिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट है, वो रिफ्लेक्शन खत्म करनी है।
सीधा सूर्य चाहिए, सूर्य ही होने का मन है। आत्मबोध और आत्म साक्षात्कार सूर्य हो जाने का ही एक उद्देश्य है, एक यात्रा है। आदि गुरु ने बहुत सुंदर रूप में कहा, इसका विस्तार बहुत हो सकता है, पर यहाँ आज इस श्लोक में वर्तमान स्तर पर केवल इतना ही। मांडुक्य उपनिषद का अध्ययन कल आरंभ हो चुका है, कक्षाएँ आरंभ हो चुकी हैं और इसी प्रकार उनका अध्ययन आगे बढ़ता रहेगा। अब और उसमें हम लोग किसी को नहीं ले पाएंगे। वर्तमान बैच अपनी गति को प्राप्त हो चुका है। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।